Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So आज के वीडियो में हम इंडियन बैंक भर्ती 2024 means Indian bank vacancy apprenticeship के लिए वैकेंसी नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। टोटल यहाँ पर वैकेंसी 1500 है एंड ऑल इंडिया वैकेंसीज हैं, सभी स्टेट में वैकेंसीज हैं। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, सभी स्टेट्स में भर्ती की जा रही है अप्रेंटिसशिप के लिए, जिसमें आपकी अगर हम देखें, आप भले यूपी से हो, एमपी से हो, बिहार, झारखंड, छत्तीस, आंध्र प्रदेश, कहीं से भी हो, ऑल इंडिया में आप अपने स्टेट में इसमें जॉब ले सकते हैं, यानी ज्वाइनिंग आप ले सकते हैं। एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, male female both are eligible. आप इंडियन बैंक के ऑफिशियल साइट पर जाकर के इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने डाउनलोड किया हुआ है। सो हम ओपन करेंगे और सारी डिटेल्स जो है नोटिफिकेशन के थ्रू क्लियर करेंगे। सो, यहाँ पर आप ये नोटिफिकेशन देख रहे हैं इंडियन बैंक की तरफ से। टोटल आप यहाँ पर देखिए, टोटल वैकेंसीज 1500 हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट है 10 जुलाई से, लास्ट डेट है 31 जुलाई। आज से ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं एंड 31 जुलाई इसकी लास्ट डेट है अप्लाई करने की। स्टेट वाइज वैकेंसी डिटेल आप देख सकते हैं, सभी स्टेट्स में भर्ती की जा रही है। जो छत्तीसगढ़ स्टेट है यहाँ पर टोटल 17 हैं, बिहार में 76 टोटल हैं। बाकी आप देखिए मध्य प्रदेश में 59 टोटल वैकेंसी है यहाँ पर, ठीक है। कैटेगरीज वाइज आप देख सकते हैं, महाराष्ट्र में 68 वैकेंसी है, नागालैंड, उड़ीसा, पुडुचेरी, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में 277 हैं एंड तमिलनाडु सबसे ज़्यादा जो आई है वैकेंसी वो उत्तर प्रदेश और तमिलनाडु, ये दो स्टेट में सबसे ज़्यादा वैकेंसी है। ओके, तो यहाँ टोटल आप देख रहे हैं और कैटेगरीज वाइज भी वैकेंसी आप लिस्ट यहाँ पर देख रहे हैं। सो, इसमें इंडियन सिटीजन अप्लाई कर सकते हैं। एज आपकी 1 जुलाई 2024 से काउंट की जाएगी, जिसमें आपकी मिनिमम 20 होना चाहिए, मैक्सिमम 28, 20 टू 28 ईयर आपकी एज होनी चाहिए। बाकी age S C, S T, O B C, P W B D candidate को रिलैक्सेशन मिल जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट डिग्री आपने की हुई हो किसी भी डिसिप्लिन में, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Candidate should have complete have passing certificate for their graduation after thirty first March two thousand twenty. 2020 के बाद में आपने ग्रेजुएशन अपना कंप्लीट किया हो, 2020 के बाद में, ठीक है, अप्रैल सॉरी मार्च। अब इसमें एज रिलैक्सेशन का आप यहाँ चार्ट देख रहे हैं, आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। आप S C, S T, O B C या पी डब्ल्यू डी जो भी कैंडिडेट हैं उस हिसाब से आप यहाँ पर अपनी कैटेगरी देखेंगे।
सिलेक्शन प्रोसीजर, तो यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है इसमें आपका देखिए ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ठीक है। And selection of engagement of, uh, for engagement of candidate who apply for apprenticeship in the bank after paying request requisite offline fee, online fee, sorry, online fee आप पे करेंगे, उसके बाद आपका यहाँ पर, uh, to undergo the selection process which would be comprise the following. Objective type examination है, ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा जिसमें reasoning, aptitude, computer knowledge, general English, quantitative aptitude and general finance, financial awareness, सभी से 25 25 क्वेश्चंस हैं, 25 मार्क्स के हैं। टोटल आपका 100 क्वेश्चन, 100 मार्क्स का, एक घंटे की टाइमिंग इसमें आपको दी जाएगी। एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चंस रहेंगे, 1/4 मार्क माइनस भी यहाँ किया जाएगा अगर आपका आंसर रॉन्ग होता है। लोकल लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है, जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ, बैंक की जब भी वैकेंसी आती है लोकल लैंग्वेज टेस्ट लिया जाता है, तो वो भी यहाँ पर होगा। एंड ये जो भर्ती आपकी की जा रही है, ये जो ट्रेनिंग पीरियड रहेगा आपका 12 महीने का है, एक साल का है। स्टाइपेंड यहाँ पर अगर आप मेट्रो अर्बन ब्रांचेज में जाते हैं तो आपको पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ है। अगर आप रूरल या सेमी अर्बन ब्रांचेज में जाते हैं तो बारह हज़ार पर मंथ के लिए आपको यहाँ पर स्टाइपेंड, अ, हर महीने दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस देखेंगे, नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फीस है, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए 500 है, एससी एसटी पीडब्ल्यूबीडी के लिए एप्लीकेशन फीस माफ है, कोई भी फीस यहाँ पर पे नहीं करनी है। अब एग्जामिनेशन सेंटर देख लेंगे, आप जिस स्टेट से करेंगे उसी स्टेट में आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिलेगा। जैसे अगर आप छत्तीसगढ़ से करते हैं तो रायपुर, बिलासपुर, भिलाई, नागर, एंड अगर आप मध्य प्रदेश से करते हैं तो भोपाल, उज्जैन, इंदौर, ग्वालियर, सतना, जबलपुर। इसी तरह से ये लिस्ट दी गई है एग्जामिनेशन सेंटर की, तो आपको अदर किसी स्टेट में नहीं जाना रहेगा, आप जिस स्टेट में हैं आपको वहीं पर आपका एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएगा। सो, अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हो, अप्लाई करना चाहते हो तो लिंक एक्टिव हो चुकी है, ऑफिशियल साइट पर जाकर के इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एंड ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.